हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं निक्की और स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। दोस्तों, आज हम Affirmations के बारे में बात करने जा रहे हैं, जो एक law of attraction का एक तरीका है। law of attraction को अपने लाइफ में उतारने का एक बहुत सुचारू तरीका है Affirmations. मैंने इसके बारे में पहले काफ़ी वीडियोस में भी बात की हुई है। सो आज हम Affirmations क्या होते हैं और वो काम कैसे करते हैं उनके बारे में पहले बात करेंगे और फिर एफर्मेशन कैसे बनाते हैं उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो पहली बात ये, एफर्मेशन क्या होते हैं दोस्तों। जैसे कि मंत्रा होता है, पुराने ज़माने में जैसे कि मंत्रा हुआ करते थे एंड पीपल बिलीव्ड कि उन मंत्रा को अगर हम पढ़ेंगे, उन मंत्र को पढ़ेंगे तो हमारे अंदर पॉजिटिव चेंजेस आएंगे और हमारी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होगी। ये होते थे मंत्रास। लेकिन वो मंत्रास हमने नहीं लिखे होते थे, वो बहुत बड़े लोगों ने लिखे हुए रहते थे, जिनका मोस्ट ऑफ the time हमारे जनरेशन के लोगों के लिए मैं बात कर रही हूँ, मतलब नहीं उन्हें समझ में आता था। और क्योंकि हमें उनका मतलब नहीं समझ में आता था, we always thought that it's useless. जिस चीज़ का हमें मतलब नहीं समझ में आता वो कैसे काम करती है। देखिए, मैं तो इस तरह से थी, अब आपके बारे में नहीं बता सकती, लेकिन मंत्रास काम करते हैं, चाहे आप चाहें चाहे आप ना जाने इसके बारे में कि ये काम कैसे करते हैं। उसी तरह Affirmations होते हैं। Affirmations ये वो मंत्रास होते हैं जो आप अपने लिए लिखते हैं, जो आप अपने लिए बनाते हैं। तो सबसे पहले ये मंत्रास यानी कि Affirmations कैसे बनाते हैं और ये काम कैसे करते हैं। देखिए, बनाने का तरीका एक बहुत ही सिंपल तरीका है। मैंने लास्ट वीडियो में भी कहा था कि आपको एक ऐसा सेंटेंस फ्रेम करना है जिसमें कि आप अपने जो भी चाहत है, जो भी चीज़ आप चाहते हैं, जैसे कि आप कोई नौकरी चाहते हैं या फिर आप अपनी शादी चाहते हैं या फिर आप कुछ भी चाहते हैं, वो पूरा हो चुका है इन प्रेजेंट, ऐसा बनाएं। कोई भी एफर्मेशन आपको प्रेजेंट में लिखना है। जैसे कि आप कहीं एडमिशन चाहते हैं, मेरी सिस्टर का ही मैं एग्जांपल दे रही हूँ, she has manifested what she wanted. उसने एक कॉलेज के बारे में चुना और उसने कहा कि मुझे उस कॉलेज में एडमिशन चाहिए। और मेरे भाई ने और मैंने उसे बताया था कि सोते वक्त हर रोज़ इमेजिन करो। This is a part of visualization by the way, not affirmation, but affirmation भी इसी तरह काम करता है। You have to say that I have already got admission in this college and I am studying in this college and feel wonderful, it feels wonderful, fabulous, making new friends, it's amazing. And that is how affirmation works. देखिए, जब भी आप अपने आप को उस प्रेजेंट मोमेंट पे ले जाते हैं जहाँ पे आपको लगता है, आपके ब्रेन को लगता है कि आपका जो वो ड्रीम है वो ड्रीम नहीं, वो रियलिटी है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल ब्रेन को तो रियलिटी और ड्रीम के बारे में कोई डिफरेंस नहीं पता चलता है। जब आप उसको उस पोजीशन पे ले जाते हैं और उस फीलिंग से गुजारते हैं उस अच्छी, हैप्पी फीलिंग से गुजरते हैं, जो कि ये बताता है कि आपने अपना ड्रीम अचीव कर लिया, आपने अपना गोल अचीव कर लिया और आप वो फीलिंग के थ्रू गुजरते हैं। और 17 सेकेंड्स जब आप इस फीलिंग्स में रहते हैं तो मोमेंटम चालू होता है और आपकी फीलिंग्स जो है आपके ड्रीम्स को आपके लाइफ में अट्रैक्ट करती है। ये हुआ Affirmations. और इसको बनाते कैसे हैं सर? दोस्तों देखिए, बनाने का बहुत सिंपल तरीका है। पहले तो आप कोई भी सेंटेंस को प्रेजेंट में लिखिएगा। पहले तो आप लिखिएगा कि आप क्या चाहते हैं, जैसे कि I want admission in such and such college, I want to reduce such and such weight, ऐसे लिखते हैं। दूसरी चीज़ आप पहले वांट लिखते हैं। नेक्स्ट टाइम क्या करते हैं, नेक्स्ट स्टेप इसका ये है कि वांट को कैंसिल करके I have या I am कर देते हैं। जैसे कि I am studying in such and such college, I have reduced such and such weight and I have reduced 5 kgs weight, as such like that. उसके बाद थर्ड प्रोसेस क्या होता है? थर्ड प्रोसेस होता है उसमें एक इमोशनल तड़का ऐड करने का। जी हाँ, इमोशनल तड़का। जैसे कि आप उसमें बोल सकते हैं I am so happy and grateful to study in this college and I am feeling awesome, I have made so many friends and it's just awesome. ये हो गया स्कूल के लिए। और अगर आपको वेट के लिए बोल सकते हैं तो आप बोल सकते हैं जैसे I have lost 5 kgs weight and it feels so light, my body feels so light and I am enjoying to wear that dress that was not fitting me at that time when I was heavy. And इसी तरह आप अपनी खुशी को जाहिर कर सकते हैं थ्रू affirmations और आप इसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। बाय the way, आप अपनी बोली में इस बात को इस एफर्मेशन को रिकॉर्ड कर सकते हैं और 3 times you have to do it for 3 times. हर एक चीज़ के लिए 3 टाइम्स रिकॉर्ड करें और उसके बाद उसे हर रोज़ सुनें। और सुनते वक्त आप इमेजिन भी करना है आपको कि ऐसा हो रहा है। Then तो एफर्मेशन को काम करने से कोई नहीं रोक सकता, कोई भी नहीं रोक सकता, आप भी नहीं रोक सकते। आप ट्राई करके देखें और अगर आपको अच्छा ना लगे या फिर आपको लगता है कि ये काम नहीं करेगा तो आप मेरे बोलने से इस एफर्मेशन की टेक्निक को 30 डेज़ के लिए ट्राई करके देखिए। अगर ये काम नहीं करता है तो 30 डेज़ में आपको रिजल्ट मिल ही जाएगा। देखिए, ये कोई बहुत बड़ी टेक्निक नहीं है, बहुत बड़ी चीज़ मैं नहीं बोल रही हूँ, बहुत छोटी सी चीज़ है। जैसे कि मान लीजिए law of attraction work कैसे करता है, जैसे कि ब्रश करना, हम रोज़ ब्रश करते हैं तब हमारी टीथ क्लीन एंड फ्रेश होती है। अगर अब मैं आपसे बोलूं कि अब दिन में सॉरी मंथ में सिर्फ 2 बार ब्रश कीजिए और आपका मुंह बहुत ही फ्रेश रहेगा, तो ऐसा हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। सेम टू सेम इसी तरह law of attraction के साथ काम करता है। Same to same law of attraction हार्ड वर्क का नाम नहीं है। Law of attraction easy effortless work का नाम है। law of attraction का मतलब है बहुत ईजी तरीके से, बहुत एफर्टलेसनेस से आपके गोल्स आप तक पहुंच जा रहे हैं ऑटोमेटिक, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और एफर्मेशन भी उसी का एक तरीका है। आप रिकॉर्ड करते हैं, आप खुद को सुनते हैं और उस चीज़ में हैप्पी फील करते हैं, और ये जितने देर में इस वाइब्रेशन में आप जब तक रहते हैं तब तक वो वाइब्रेशन आप तक पहुंच जाती है, और वो भी ईजिली। और हाँ, लेकिन हाँ, ये आपको रोज़ करना है for 30 days. Try it and ज़रूर ज़रूर से मैसेज कीजिए मुझे, बताइए कि कैसा लगा आपको, क्या ये काम कर रहा है। देखिए, कभी कभी ये होता है कि आपको लगेगा कि एक्शंस तो हमें ही लेना है, लेकिन 30 डेज़ जब आप बार बार सुनेंगे ना तो क्या होता है, आफ्टर 10 डेज़, आप 10 डेज़ नहीं लीजिएगा एक्शन, लेकिन आफ्टर 10 डेज़ क्या होगा कि आपके अंदर से आएगा कि एक्शंस ले, आपके अंदर से आएगा, और वो एक्शन ज़्यादा हार्ड वर्किंग वाला एक्शंस नहीं रहेंगे, वो बहुत ही ईजी एक्शंस रहेंगे, छोटे छोटे एक्शंस रहेंगे जो आपको लेना होगा और जिससे कि आपका गोल बहुत ही जल्दी अचीव हो जाएगा। ट्राई कीजिए एंड मुझे मैसेज ज़रूर कीजिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए। आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much, I love you all.